देवो रुष्टे गुरुस्त्राता, गुरु रुष्टे ना कश्चन, गुरुस्त्राता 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 ना संशय। अर्थात भगवान रूठ जाएं, देवता रूठ जाएं तो गुरु रक्षा करता है, लेकिन अगर गुरु रूठ जाए तो कोई नहीं होता। गुरु ही रक्षक है, गुरु ही रक्षक है, गुरु ही रक्षक है, इसमें कोई संदेह नहीं है। 5 सितंबर एक ऐसे महामानव का जन्मदिन जो पूरे विश्व को एक विद्यालय तथा शिक्षक को समाज का शिल्पकार मानता था। ऐसे महान व्यक्तित्व के धनी तथा एक महान शिक्षाविद के जन्मदिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। शिक्षकों को समर्पित ये दिन भारत के पूर्व राष्ट्रपति भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन को समर्पित किया जाता है। हमारा मानना है कि शिक्षक वो दीपक है जो हमारे अंदर ज्ञान का उजाला भरते हैं और किसी भी राष्ट्र के प्रगति की कुंजी शिक्षक के हाथों में ही होती है। इसी विचारधारा को मानते हुए Vishwa Yuvak Kendra युवा विकास और राष्ट्र के निर्माण में पिछले 6 दशक से समर्पित है। आइए शिक्षक दिवस के शुभकामनाओं के साथ बदलते परिवेश में शिक्षकों की भूमिका पर विचार मंथन करें और इस कार्यक्रम का हिस्सा बनें।
शिक्षक दिवस के इस पुनीत अवसर पर आज Vishwa Yuvak Kendra प्रांगण अपने आप को आह्लादित हो रहा है, अपने आप को अभिभूत पा रहा है कि शिक्षा के क्षेत्र के दो बहुत बड़े कर्णधार हमारे बीच आए हैं, जो अपनी विद्वता, जो अपने जीवन शैली, जो अपने बात विचार और व्यवहार से आज शिक्षकों में एक संदेश देने का काम करेंगे। और आशा है वो पैगाम गांव के एक कस्बे से लेकर एक मेट्रोपॉलिटन सिटी तक जाएगी और वो शिक्षक जो कि समाज के रचनाकार हैं वो आज देखेंगे, समझेंगे कि शिक्षकों की भूमिका केवल school में शिक्षा देने तक नहीं है, college में शिक्षा देने तक नहीं है, बल्कि उसके आगे भी असीमित है और अपरिमित है। इस अवसर पर Vishwa Yuvak Kendra प्रांगण हम अपने द्वय शिक्षक वृंद जो कि शिक्षा के क्षेत्र से हमेशा जुड़े रहे, अनेकानेक इन्होंने शोध किया और शिक्षा को एक नया पैगाम दिया, उनको अपने प्रांगण में पाकर अभिभूत है। सर्वप्रथम मैं डॉक्टर कविता शर्मा जी का स्वागत करना चाहूँगा। Doctor Kavita Sharma ji former president South Asian Institute से हैं और देश विदेश के अनेक इंस्टीट्यूशन से इनका जुड़ाव रहा है।
जो दूसरे महान व्यक्तित्व हमारे बीच आए हैं, डॉक्टर पद्मश्री जे एस राजपूत साहब। हम सभी जानते हैं कि एनसीईआरटी जब अपने स्वर्णिम काल में आया और घर-घर में एनसीईआरटी का बुक पहुंचना शुरू हुआ तो उसका श्रेय पद्मश्री जे एस राजपूत साहब को जाता है। ये न केवल भारत का प्रतिनिधित्व यूनेस्को में किए, बल्कि अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाके शिक्षा पद्धति कैसी हो इस पर अपना उन्होंने अनेकानेक व्याख्यान दिया है और दिशा निर्देश दिया है और साथ ही साथ अपने सलाह दिए हैं। अक्सर ये बातें सामने आती है कि साहित्य समाज का दर्पण होता है, लेकिन इस दर्पण का रचनाकार कौन है? इस दर्पण का रचनाकार शिक्षक है। जितनी भी कलाकृतियां हैं, यदि वो चित्र है तो उसके चित्रकार शिक्षक हैं। सर्वप्रथम मैडम, हम आपसे जानना चाहेंगे कि बदलते परिवेश में शिक्षकों की भूमिका, इस विषय पर हम आज एक संदेश लेने की कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी भारतवर्ष में शिक्षक हैं उन तक एक पैगाम देने की हम लोग कोशिश में हैं कि आखिर इस बदलते परिवेश में शिक्षकों की भूमिका कैसी होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए।
देखिए, परिवेश जैसे आपने कहा बहुत जल्दी जल्दी बदल रहा है। भारत ही बदल रहा है। पिछले चौहत्तर साल में जितना भारत बदला है उतना शायद उसके 500 साल पहले तक नहीं बदला था, तो उसकी गति ही तेज़ हो गई है। तो शिक्षक भी जो हमारी सोसाइटी है, समाज है, उसका एक अंग है। तो इसलिए हमारे जो एटीट्यूड्स होते हैं लोगों की तरफ वो बदल रहे हैं। और हमारे क्लासरूम्स जो हैं उसमें बहुत डाइवर्सिटी है। वहाँ पे rural, urban, different sections of society, classes of society, rich, poor, different castes. हमारे यहाँ कास्ट सिस्टम अभी भी बहुत uh, प्रभावी तौर पे है। तो ये सारा जो है एक क्लास में उस शिक्षक को उस सबसे डील करना है। पहले क्या था कि education इलीट को मिलती थी, तो एक वही क्लास था जिसको education मिलती थी, तो थोड़ा सा होमोजेनिटी थी, तो और शिक्षक भी उसी क्लास से आता था और जिसको पढ़ा रहा था उन वो भी उसी क्लास से आते हैं। अब शिक्षक का भी क्लास डाइवर्सिफाई हो गया है और students का भी हो गया है। तो सबसे पहले तो उसको एक पेडागॉजी, पढ़ाने की प्रणाली कैसी हो, उसके ऊपर थोड़ा गौर करना पड़ेगा कि वो इतने डाइवर्सिटी को कैसे, मतलब किस स्तर पे पढ़ाना शुरू करे कि सबको जो है मिला सके इकट्ठा। दूसरा, हम लोग आईसीटी रेवोल्यूशन, जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का रेवोल्यूशन है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये भी बहुत अनइवन है। कई जगह बहुत है, कई जगह ब्लैक बोर्ड भी नहीं है। तो इसलिए जब आप, और अभी हम लोग बात ही करते रहते थे, तो अब पैंडमिक ने हमको उसमें पुश कर दिया है। तो डिजिटल डिवाइड जिसको कहते हैं वो हमारे सामने आया है। अब समाज की कॉम्प्लेक्सिटी इतनी हो गई है कि शिक्षक को खाली एकेडमिक मेंटरिंग नहीं करनी, एक मार्गदर्शन होता है, तुम कौन सा सब्जेक्ट पढ़ो, तुम कौन सा करियर लो, क्या करो, उसको साइकोलॉजिकल मेंटरिंग की भी बहुत ज़रूरत होती है।
अब सर इसी से जुड़ा हुआ कि 34 वर्ष बाद नई शिक्षा नीति आई है, जिसका कि चहुं ओर स्वागत हो रहा है। हम ये मैडम से भी जानेंगे, पहले आपसे जानेंगे कि ये 34 वर्ष के बाद ये जो शिक्षा नीति आई है, इस पर अगर पूरे इसका अध्ययन किया जाए, जो कि कई बार आपने व्याख्यान में बताए भी हैं, तो स्किल और इंटरप्रेन्योरशिप का इसमें बहुत ज़्यादा समावेश किया गया है। तो एक तरफ तो हम स्किल इंटरप्रेन्योरशिप का समावेशीकरण देख रहे हैं, दूसरी तरफ वैल्यू education और मॉरल education शायद आज के भागदौड़ की ज़िंदगी में थोड़ा कम होता जा रहा है, ऐसा प्रतीत होता है। इस दोनों का इंक्लूजन आप कैसे, अगर आपको पूरा इस बात का अधिकार दिया जाए कि शिक्षक के लिए एक मापदंड तैयार किया जाए, एक गाइडलाइन तैयार किया जाए, या स्वेच्छा से शिक्षक इसमें अपना उत्तरदायित्व का निर्वहन करें और अपना ड्यूटी परफॉर्म करें, तो ये दोनों का समावेश कैसे हो सकता है सर?
ये बड़ा मूल प्रश्न है कि मूल्यों की शिक्षा की बात कैसे की जाए और उसमें क्षरण हो रहा है, ये भी एक स्वीकार्य बात है। हम सब जानते हैं कि मूल्यों का क्षरण हुआ है। ऐसा नहीं है कि किसी शिक्षा नीति में उस पर जोर नहीं दिया। हर शिक्षा नीति में मूल्यों की शिक्षा की बात कही गई है, कैसे की जाए ये भी कही है। लेकिन ऐसा है कि केवल शिक्षक और शिक्षा विभाग का ही उत्तरदायित्व नहीं है कि मूल्यों को लोग आत्मसात करें। उनका प्राथमिक उत्तरदायित्व हो सकता है परिचय कराना उनका, लेकिन विद्यार्थी केवल school के अंदर ही नहीं सीखता, विश्वविद्यालय के अंदर वो अपने आसपास के परिप्रेक्ष्य में भी देखता है। हमारे यहाँ एक वाक्य आता था, महाजनों एन गता सपंथा, जहाँ पर अच्छे बड़े सम्माननीय लोग हैं उसी रास्ते पे चलिए, ये था ना। तो प्रश्न अगर चारों तरफ देखा जाए तो हर क्षेत्र में कहीं न कहीं जो वैश्वीकरण है, जो निजीकरण है, व्यापारीकरण है, उस सब का प्रभाव पड़ा है, उससे क्षति हो रही। अगर समाज का हर व्यक्ति, हर वर्ग ये समझे कि उनका भी उत्तरदायित्व नई पीढ़ी के लिए है, मैं तो एक बात और कहूँगा कि हमारे जितने भी महान लोग हैं जो चर्चित रहते हैं, जो इस समय व्यवस्था चला रहे हैं, वे भी अपने आचार विचार में यदि व्यवस्था का ध्यान रखें कि उनके आचरण का प्रभाव बच्चों पर पड़ता है, अध्यापकों पर भी पड़ता है, तो निश्चित रूप से अध्यापक जो कार्य करना चाहता है उसमें उसे सफलता अवश्य रूप से मिलेगी और वो सबके ध्यान में आना चाहिए। अकेले अध्यापक से ही हम सारी अपेक्षाएं नहीं कर सकते। हाँ, ये मैं मानता हूँ कि अध्यापक बिना किसी पुस्तक के आधार लिए या किसी चीज़ को, किसी को उद्धृत किए भी मूल्यों की शिक्षा दे सकता है।
एक समय था जब तक्षशिला और नालंदा university में अलग-अलग विश्व के लोग आते थे और सीखने के लिए आते थे। आज हम वेस्टर्न education को फॉलो कर रहे हैं। अभी भी भारत की जो शिक्षा पद्धति है वो बेमिसाल मानी जाती है क्योंकि समावेशी है, इंक्लूसिव है। लेकिन हम अभी तक्षशिला और जो नालंदा university की जो कीर्ति थी, क्या उसको दोहराने में हम सक्षम हो पाएंगे या ये एक सपना ही रह जाएगा?
मुझे नहीं लगता। वो समय दूसरा था। मेरी नालंदा जो अब आपने नई नालंदा university उसी विजन से बनाई थी। पटना पाटलिपुत्र नहीं है और राजगीर पुराना राजगृह नहीं है, ठीक है। तो इसलिए, और वहाँ का जो शिक्षक था वो तो पूरी तरह से उसी में समर्पित था। वो एक मंक था, उसको अपने लिए कुछ नहीं चाहिए था। वो मोनेस्टिक थी जिसमें बहुत तरह के विषयों पे शिक्षा दी जाती थी, लेकिन उसका आधार एक, एक मूल्य, मूल्यों का आधार था। उसमें यूजीसी में आपका नेट नहीं होता था।
जी, जी, जी।
<laughs> उसमें जो है कि आपकी जो पीएचडीज होती हैं आधे से ज़्यादा ना लिखी जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा, वो नहीं था। तो इसलिए अगर आपको वो एक्सेलेंस चाहिए, अगर वो एक्सेलेंस चाहिए तो पूरा समर्पित विद्यार्थी और समर्पित शिक्षक चाहिए और एक हर्षवर्धन जैसा राजा चाहिए।
एक्सेलेंस है जी, शिक्षक समाज के एक अंग होते हैं। मैं कहना चाहता हूँ शिक्षक समाज के सर्वप्रथम और सर्वप्रमुख अंग होते हैं। सर, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि शिक्षक अभी भी, शिक्षक का अस्तित्व नहीं बदला है। शिक्षक आज भी समाज को आगे बढ़ाने के लिए सबसे अगर नेतृत्व क्षमता कोई बहाल करने वाले हैं या नेतृत्व क्षमता प्रदान कर सकते हैं तो वो शिक्षक ही हैं। अगर इंक्लूसिव अप्रोच को अगर कोई जोड़ सकते हैं, मेरे नज़र में वो शिक्षक हैं। अगर कहीं वल्नरेबिलिटी है या डिप्राइवेशन है उसको हटाना चाहते हैं तो वो शिक्षक है। तो अड़चन कहाँ आती है? मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमारे शिक्षक कैसे एक समाज के पैरोकार रहे हैं, न केवल एक शिक्षा में एक लिटरेचर तक या एक विज्ञान तक सीमित न होकर एक शिक्षक समाज के सर्वप्रमुख व्यक्तित्व के रूप में अपने आप को स्थापित करें और समाज का नेतृत्व करें। इसमें आपका क्या संदेश है सर?
दो तीन बातें कहूँगा।
एक व्यक्ति थे बर्ट्रेंड रसल, उन्होंने कहा कि मनुष्य अगर केवल ज्ञान के पीछे जाएगा तो मनुष्य, मनुष्य समाप्त हो जाएगा। तो पहले मुझे समझ में नहीं आता था, लेकिन मैंने उसे समझने का प्रयास किया तो यूँ लगा कि 1945 में जब लॉस अलामोस में पहला एटॉमिक एक्सप्लोजन का प्रयोग हुआ, यानी एटम बम का प्रयोग किया गया, तो ज्ञान उस समय सर्वोच्च शिखर पे था, उससे अधिक ज्ञान हमारे पास था ही नहीं। लेकिन उसके कुछ दिन बाद क्या हुआ? हिरोशिमा हुआ, फिर नागासाकी हुआ।
जी।
यानी ज्ञान था, विवेक नहीं था।
मतलब नॉलेज था, विजडम नहीं था।
हाँ, लेकिन ह्यूमैनिटी नहीं थी, मनुष्यता नहीं थी, जो हम कहते हैं मनुष्यत्व। तो ज्ञान, केवल ज्ञान लेकर के आज हमने उसका क्या किया, आज हमारे पास इतने जखीरे हैं परमाणु अस्त्रों के, नाभिकीय अस्त्रों के, कि हम इस पृथ्वी को अनेक बार, कुछ कहते हैं कि सैकड़ों बार बर्बाद कर सकते, इतनी ज़्यादा। और ये बढ़ता जा रहा है। ये क्या है? ये विवेक की शून्यता है। अध्यापक वो व्यक्ति है जो उस विवेक को लोगों में स्थापित करने का प्रयास कर सकता है, उसी से जो चिंतन, इसीलिए हम कहते हैं क्रिटिकल थिंकिंग बढ़ाना है, क्रिटिकल थिंकिंग, तो उसके लिए ये करना पड़ेगा। और ये एक उदाहरण है जो कहता है कि उस ज्ञान का कोई मूल्य नहीं है जिसमें उपयोग और सदुपयोग की बात ना हो। तो हर परिवर्तन प्रगति का द्योतक नहीं होता है, परिवर्तन होगा अवश्य, मगर जो लोग उसका विश्लेषण कर सकेंगे, जिनके पास बुद्धि होगी, विवेक होगा, जिनकी कॉग्निटिव कैपिटल
जी।
ज़्यादा बढ़ेगी, वही विश्व में आगे बढ़ेगा। और इसे बढ़ाने में सबसे बड़ा जो कार्य करेगा वो होगा अध्यापक।
मैम, हम हमेशा सुनते हैं कि एक क्रिटिकल थिंकिंग, कम्युनिकेशन, कोलाबोरेशन और क्रिएटिविटी, ये चार चीज़ की यदि बात नहीं की जाएगी तो आधुनिक युग में कोई भी विद्यार्थी आगे नहीं बढ़ सकता।
सही कह रहे हैं।
मैं समझता हूँ ये तो पहले भी थी, स्वरूप अभी चेंज हुआ है। तो आपके नज़रिए से क्या ऐसा स्वरूप चेंज हुआ है और क्या आज एक विद्यार्थी को, क्योंकि हमारे जो शिक्षक वृंद सुन रहे हैं, आपको समझ रहे हैं, आपका संदेश पा रहे हैं, इसके साथ साथ ही लाखों युवा भी सुन रहे हैं इस संदेश को, तो एक विद्यार्थी, क्योंकि एक विद्यार्थी ही कल समाज का आगे नेतृत्व करता है, विद्यार्थी को क्या ऐसा करना चाहिए कि हम, हम एक समाज के मुख्य धारा में अपने आप को जोड़े भी रखें और हम केवल इस समाज के जो रिसोर्सेज हैं उसका केवल हम कंज्यूमर न बने, बल्कि हम इसके संवर्धन में भी योगदान दें, चाहे वो शिक्षा में हो, चाहे समाज के संवर्धन में हो, या फिर नेचुरल संपदा के संरक्षण में हो। तो एक विद्यार्थियों के लिए क्या पैगाम है?
देखिए, जो आपने कहा ये चारों चीज़ें तो पहले भी थी, हमेशा ही रहेंगी, उसके बिना तो शिक्षा नहीं हो सकती।
हमेशा रहेगी।
गति बढ़ गई एक चीज़, और ग्लोबलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन के बहुत फ़ायदे हुए और कुछ नुकसान भी हुए। आपका pandemic is an offshoot of globalization, है ना। तो इसलिए जो राजपूत साहब अभी कह रहे थे ना, क्रिटिकल थिंकिंग, कि जब गति बढ़ती है तो हम, हम, हमको विवेक चाहिए, विश्लेषण चाहिए और कुछ मूल्य चाहिए कि हम इस नॉलेज का इस तरह से उपयोग करेंगे, हम गलत उपयोग नहीं करेंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है। ये लेकिन ये स्टूडेंट नहीं समझेगा जब तक teacher नहीं समझेगा
और अभिभावक को भी ये बात समझना पड़ेगा, पेरेंट्स को भी समझना।
और पेरेंट्स, मतलब तीनों। मैं तो आजकल तो ग्रैंड पेरेंट्स कहने लगी हूँ, क्योंकि पेरेंट्स तो दोनों काम पे चले जाते हैं, उनके पास टाइम ही नहीं है। आजकल तो बच्चों को जो है ग्रैंड पेरेंट्स पाल रहे हैं, है ना। तो ये मतलब पूरी फैमिली को ये समझना पड़ेगा। दूसरा क्या है कि अब हमारी नॉलेज हमको ये समझ में आने लगा है कि एक एक कंपार्टमेंट में नहीं हो सकती। जो रियल नॉलेज और इनोवेशन होता है, जो क्रिएटिविटी होती है, वो डिसिप्लिन्स के इंटरसेक्शन पे होती है। अब हम सालों से इंटरडिसिप्लिनरिटी की तो बात करते हैं, लेकिन हमारी टर्फ वॉर बहुत होती है कि हम दूसरे को नहीं बताएंगे, दूसरे के संग कोलैबोरेट नहीं करेंगे, चीज़ को छुपा के रखेंगे। देखिए, एक नॉलेज ही एक ऐसी चीज़ है जो देने से बढ़ती है,
बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात,
है ना। क्योंकि अगर आप उसको छुपा के रखेंगे तो वो वहीं तक सीमित रह जाएगी। हम उसको शेयर करते हैं तो दूसरा भी कुछ हमको बताता है और इसलिए उसमें बढ़ोतरी होती रहती है।
जाहिर सी बात।
तो इसलिए हमको जो है ना, उसके लिए थोड़ा हमारा सिस्टमिक चेंज भी होना पड़ेगा। अब जैसे मैं आपको बताऊं, पैंडमिक में अभी आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ ना, तो मैंने एक टीवी पे भी इंटरव्यू दी थी, उन्होंने कहा जी वो घर में बैठ के और वो अपनी किताबें देख लेंगे। मैंने कहा भाई वो तो कोई बात नहीं, क्योंकि आपका तीन घंटे का इम्तिहान है और अगर उसने किताब पढ़ी नहीं होगी तो वो देखेगा क्या, वो देख ही नहीं सकता, उसका पेपर ही नहीं ख़त्म होगा।
जी
और हमारा मकसद क्या है उस एग्ज़ाम लेने का, कि उसको वो चीज़ आनी चाहिए।
आनी चाहिए।
ये चोर सिपाही का खेल तो है नहीं कि किसी तरह उसको पकड़ लो कि जी उसने, तो अगर वो चीज़ आनी चाहिए और आपके इम्तिहान के चलते उसको वो चीज़ आ गई तो उसमें क्या है?
जी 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 आ गई,
तो मतलब collaborative knowledge, collaborative knowledge creation and dissemination.
Dissemination of
और ये जो साइलोज, यशपाल साहब तो कहते कहते बहुत कहते थे वो कि भाई जब तक सारे डिसिप्लिन्स के लोग इकट्ठे बैठ के उसी समस्या को अलग-अलग नज़रिए से नहीं देखेंगे तब तक नहीं बढ़ेगा।
जी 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 जी। तो उसी आदर्शवादिता को आगे बढ़ाते हुए सर, आ, हम आपसे ये समझने का प्रयास कर रहे हैं कि शिक्षक एक चेंज मेकर कैसे हैं, एक टॉर्च बियरर कैसे हैं। टॉर्च बियरर इज डिफरेंट, वो तो हमें दिशा दिखा रहे हैं, लेकिन चेंज मेकर इज डिफरेंट कि पूरा एक scenario को चेंज कर दे। आप शिक्षक को क्या पाते हैं, टॉर्च बियरर या चेंज मेकर या दोनों, और दोनों तो कैसे?
कई ढंग से इसको कहा जा सकता है। थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि सीखना तो विद्यार्थी की प्रवृत्ति है। गुरुदेव टैगोर ने लिखा कि हर बच्चे को दो वरदान ईश्वर देता है। अब आप ईश्वर कहें या प्रकृति कहें, जो चाहें सो कहें। पहला, और इसमें कोई भेदभाव नहीं होता, हर बच्चे को बराबर मात्रा में मिलता है और इसकी कोई मात्रा सीमित है ही नहीं। मुझे वो बहुत अच्छा लगता है। उन्होंने कहा पावर ऑफ आइडियाज़, विचारों की शक्ति और पावर ऑफ इमेजिनेशन, संकल्पना की शक्ति, ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो हर बच्चे को मिलती हैं। इसे समझने के लिए मैं दो चीज़ें और जोड़ लेता हूँ तो आसान हो जाता है, क्यूरियासिटी और क्रिएटिविटी। ये अध्यापक ही होता है जो इन चारों चीज़ों को बढ़ा सकता है और हमारी परीक्षा पद्धति इन चारों को कुंठित करती रहती है। यही पाठ पढ़ना है, उत्तर ऐसे ही लिखना है। जैसे वो बच्चे कहेंगे नहीं नहीं, उन्होंने कहा है कि जो एनसीईआरटी किताब में लिखा वही उत्तर में आना चाहिए, एक शब्द भी आगे पीछे नहीं होना चाहिए।
जैसे अभी मैडम ने बताया एग्जाम क्रिएटिव,
वही तो वो जो है ना, उससे इस सबसे अगर निजात पानी है तो केवल नीति में लिखने से नहीं होगा, इसको शिक्षक प्रशिक्षण में डालना पड़ेगा और शिक्षकों को बताना पड़ेगा कि इसका अर्थ क्या है। अब जो परिवर्तन हो रहा है कि हमारी परीक्षा, परीक्षा पद्धति बदलेगी, बच्चे से हम उम्मीद कर रहे हैं कि वो याद नहीं करेगा, केवल उसका उपयोग करेगा। अध्ययन, मनन, चिंतन, उपयोग, ये चार सोपान है। इनमें जब अध्यापक आता है तो फिर वो दूसरी तरफ आ जाता है कि जब मैं उपयोग की बात करूंगा तो फिर वो चीज़ नहीं होगी जो लॉस एलामोस और हिरोशिमा में हुई थी, क्योंकि मनुष्य का ज्ञान सर्वोच्च शिखर पर था। उस ज्ञान से मनुष्य की जितनी क्रूरता हिरोशिमा और नागासाकी ने देखी है या कहें भुगती है, उन दोनों को देखिए तो आपको लगेगा नहीं, इस, इस ज्ञान से हमारा काम नहीं चलेगा, हमें एटॉमिक जखीरे बनाकर काम नहीं चलेगा।
देखिए त्रासदी,
भविष्य में कितनी कठिनाइयाँ क्यों न हो, हर तरफ कठिनाइयाँ हैं, हिंसा है, युद्ध है, फंडामेंटलिज्म है, टेररिज्म है, यही तो आगे की दुनिया है, हमारे सामने की दुनिया तो ही। लेकिन इस दुनिया में भी अगर कोई इसको नियंत्रित कर सकता है तो सरकारों से नहीं होगा, वो अध्यापकों से होगा, लोगों से होगा।
जी।
जब लोग बैठकर सोचेंगे, अध्यापक उसमें सहभागिता करेगा, जहाँ कमी होगी वहाँ पर उनको आवश्यक ज्ञान देगा, समझाएगा और उसके कौशल विकसित करेगा। कैसे मैं विद्यार्थी को बताऊं कि तुम लोगों को कैसे समझा सकते हो, उसके कैसे संवाद संचार स्थापित कर सकते हो और विश्व में शांति और सद्भावना के लिए क्या कर सकते हो। ये सब बड़े-बड़े उद्देश्य अध्यापकों के सामने उभरेंगे। समस्याएं जितनी कठिन होंगी, उत्तरदायित्व उतने ही ज़्यादा बढ़ेंगे।
बहुत बड़ी बात सर की है, अगर शांति और सद्भावना रहे तभी शिक्षा का सही पैगाम कहीं भी जा सकता है, अदरवाइज ये एक किताबी ज्ञान बनकर रह जाएगा। विद्वानों ने कहा कि 21वीं शताब्दी में जो निरक्षर कहे जाएंगे वो, वो नहीं कहे जाएंगे जो पढ़ना या लिखना नहीं जानते, बल्कि वो कहे जाएंगे जिनमें लर्निंग, अनलर्निंग और रीलर्निंग का एटीट्यूड नहीं होगा। तो ये इसको समावेश करना है, हमें समझना है। तो आज के इस महत्वपूर्ण मौके पर अगर डॉक्टर कविता शर्मा जी को आज पूरे भारत को एक आमूलचूल परिवर्तन करना है और वही शिक्षा के माध्यम से, तो शिक्षकों के लिए क्या संदेश है?
मैं तो ये कहूँगी कि चाहे जितनी भी कठिनाइयाँ हों, लेकिन जो प्रभाव एक शिक्षक डालता है वो शायद कोई नहीं डालता। माता-पिता भी उतना प्रभाव नहीं डालते जितना एक शिक्षक डालता है। और शिक्षक को ये सोच के आगे चलना है कि वो ही इस, चाहे सम, समाज के लोग कुछ भी कहें, कि वो ही समाज का कर्णधार है।
बहुत बहुत अच्छी बात। पद्मश्री जे एस राजपूत साहब से मैं केवल इतना जानना चाहता हूँ, बहुत बार प्रांगण में सर आप आए Vishwa Yuvak Kendra प्रांगण में, और एक समय होता था कि ऑडिटोरियम में 500 बच्चे भरे होते थे, विद्यार्थी होते थे और उनको आप संबोधित करते थे। समय बदला है। इस डॉक्यूमेंट्री के जरिए हम लाखों युवाओं तक पहुंचना चाहते हैं, उनको संदेश देना चाहते हैं। मैडम ने शिक्षक को संदेश दिए। मैं आपसे आग्रह करता हूं कि जितने युवा हैं उन युवाओं को, और खासकर युवा शिक्षक जो हैं उनको एक राजपूत साहब की तरफ से क्या ऐसा संदेश है जो कि इस समाज के स्वर्णिम काल में तो हम प्रवेश करें ही करें, लेकिन उसको एक बहुआयामी धारा में ले जाएं और फिर से वो हम अपने आप को स्थापित कर सकें जो तक्षशिला और नालंदा ने हमें दिया, वो फिर से हम उस शिक्षा की ज्योति को जला सकें। तो आपका संदेश।
आपने जिस वर्ग के लिए कहा है,
जी,
युवा और युवा अध्यापक, उनको मैं ये कहूँगा कि आपने जो कुछ सीखा है उस पर चिंतन करिए और अपना रास्ता स्वयं निर्धारित करिए। किसी दूसरे से अपेक्षा मत करिए कि वो आपको आके बताए। आपके अंदर बुद्धि है, विवेक है, उसका उपयोग करिए, अपना रास्ता तय करिए। और इस समाज में जो हमें हमारे पुरखों ने सिखाया था कि सर्वभूत हिते रता, सर्वे भवन्तु सुखिनः, उसका अर्थ समझकर जब आप समझने का प्रयास करेंगे तो आपके कर्तव्य, आपका रास्ता स्वयं निर्धारित हो जाएगा। आपको और कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। अपने पर विश्वास रखिए, अपनी क्षमता पर विश्वास रखिए और ये भी याद रखिए कि दुनिया में जो भी बड़े-बड़े परिवर्तन हुए हैं यो युवाओं के द्वारा ही हुए हैं। कठिनाइयाँ आपको कितनी दिखाई देती हों, आप भी आगे बढ़कर वो परिवर्तन ला सकते हैं।
बहुत ही शानदार सर, बहुत ही स्वच्छ विचार, बहुत सुंदर संदेश, और इस संदेश के जरिए हम युवाओं तक पहुंचेंगे। Vishwa Yuvak Kendra प्रांगण, आप दोनों शिक्षक रूपी धरोहर जो हमारे पास हैं, शिक्षक रत्न हैं, उनका हम बहुत बहुत तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं और धन्यवाद ज्ञापित करते हैं इस पैगाम के साथ कि Vishwa Yuvak Kendra 1961 से एकेडमिशियन के साथ काम करते हैं, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करते हैं, अलग-अलग इंस्टीट्यूट में हमारा कार्यक्रम चलता, अलग-अलग देश के 25 राज्य में हमारे गांव तक, गांव से शहर तक काम चलता है। तो इसमें सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, youth ग्रुप्स हैं, जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं और जितने Vishwa Yuvak Kendra परिवार से जुड़े हुए हमारे प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से सदस्य हैं और Vishwa Yuvak Kendra परिवार भी, सभी लोगों की तरफ से सादर सादर आभार कि आप इस शिक्षक दिवस, और हमें ये आशा है कि इतने जो संदेश सभी सुनेंगे युवा, 2021 का जो शिक्षक दिवस है उसको एक नए रूप देंगे, नया रंग देंगे और कुछ एक अपने आप में एक संकल्प शक्ति का बोध कराएंगे, जिससे कि हर घर में और हर राज्य में और हर देश में डॉक्टर कविता शर्मा जैसे शिक्षक और पद्मश्री जे एस राजपूत जैसे शिक्षक हों और उनके जैसे स्वच्छ विचार हों। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thanks for watching. For more updates, please subscribe to our official YouTube channel and follow us here.